Good morning students, students of class 1, book Dewdrop, subject English. Open the page number 10. बच्चों, कल हमने इस लेसन के क्वेश्चन आंसर्स समझे थे, इसके आंसर शीट आपको सेंड कर दी। अब हम ग्रामर एक्सरसाइज आपको बताएँगे कैसे करनी है। पेज नंबर टेन पर आपको बुक खोलनी है और देखना है। यहाँ लिखा है टॉक। टॉक मीन्स बातचीत करना, कि हमें किसी से कभी भी कोई चीज़ मांगनी हो तो कैसे बोलना है और फिर उसका जवाब हमें कैसे देना है। We say please when we ask someone to do give something for us for to us. हमें प्लीज़ बोलना है जब भी हमें किसी से कोई चीज़ लेनी है या अपना कोई काम करवाना है। ओके, देखिए एक बॉय है जो क्या बोल रहा है, please show me your aeroplane. सामने पायलट है तो ये पायलट से क्या कहना चाह रहा है, एरोप्लेन देखना चाह रहा है, तो इसलिए ये क्या लगाएगा आगे, वर्ड के आगे, अपने सेंटेंस के आगे please, please show me your aeroplane. तो पायलट क्या जवाब देगा उसका, ऑफ कोर्स आई विल, क्योंकि पायलट एरोप्लेन में ही होता है, तो उसे इसे सॉरी नहीं बोलना बोलेगा, वो क्या बोलेगा, ऑफ कोर्स आई विल, हाँ मैं दिखाती हूँ। और यदि वो पायलट नहीं है यहाँ पर और कोई है और आप उसको कह रहे हो कि शो मी योर एरोप्लेन, तो वो क्या बोलेगा, I am sorry I can't do it, sorry मैं ऐसा नहीं कर सकती। ये गर्ल है जो क्या बोल रही है, please give me your pencil. इस बच्चे से इसे पेंसिल चाहिए, यदि आपके पास पेंसिल है तो आपको क्या जवाब देना है, हियर इट इज, हाँ ये लो। और नहीं हो, आपको नहीं देनी हो, आपके पास नहीं है दूसरी पेंसिल, तो आप क्या बोलेंगे, I am sorry I do not have a pencil, कि मेरे पास पेंसिल नहीं है। ऐसे ही page number eleven, work in pairs, people A and people B. जो वर्ड्स दे रखे हैं उनको आपको पेयर्स में पीपल ए और पीपल बी लिखना है। जैसे एक student people A, people means विद्यार्थी, तो दूसरा विद्यार्थी, इसका इस पीपल का मीन्स होता है विद्यार्थी। एक होता है P E O P L E, वो पीपल होता है लोग, वो पीपल होता है, और ये pupil, pupil means students. Work in pairs मतलब स्टूडेंट ए और student B, and practice asking for the using please. Please बोल के आपको, जैसे people A ask, people A आपसे क्या पूछ रहा है, फॉर अ टॉय, टॉय के लिए पूछना है पीपल ए को, तो पीपल ए क्या बात करेगा, please give me your toy, please मुझे आप अपना टॉय दे दीजिए। अब पीपल बी क्या बोलेगा, अगर उसके पास है तो वो क्या बोलेगा, नहीं देना है, अक्सर बच्चे खिलौने देते नहीं है किसी को, तो क्या बोलेगा, I am sorry I can't give it to you, मैं तुम्हें ये नहीं दे सकता, क्योंकि बच्चा खिलौना कभी भी शेयर नहीं करता। फॉर अ बुक, बुक के लिए आप क्या पूछेंगे, please give me your book.
नहीं देनी है बुक, यदि आपके पास बुक है और आपको अपने फ्रेंड को शेयर करनी है तो आप क्या बोलेंगे? श्योर here it is, हाँ या ये लो। To show a new dress, new dress यदि शो करनी है तो क्या बोलेंगे? पीपल ए क्या बोलेगा? Please show me your new dress, please मुझे तुम्हारी न्यू ड्रेस दिखाओ। पीपल बी क्या बोलेगा? अब इसमें कोई बड़ी बात है ही नहीं, of course I will show it to you, हाँ मैं तुम्हें ये शो करता हूँ। To show a new book, new book show करने के लिए किसी बच्चे के पास नई बुक है, किसी के नहीं आई है, तो आप क्या बोलेंगे अपने एक फ्रेंड को? Please show me your new, please show me your new book, मुझे आप अपनी न्यू बुक शो करो। तो वो क्या बोलेगा? बी बोलेगा I am sorry. अक्सर बच्चे नई बुक भी शो नहीं करते, नहीं मेरी नई बुक है क्यों दिखाऊं। तो वहाँ जब आपको नहीं दिखानी है तो आपको क्या बोलना है? I am sorry I do not have a new book, मेरे पास नई बुक नहीं है। ये वाली एक्सरसाइज, इसके बाद स्पीक है, लिसन वाली एक्सरसाइज नहीं करनी है, स्पीक में देखेंगे। Red, bed, fat, lead, pen, hen, ten, man, jet, get, net, pet. E लग रहा है यहाँ पर तो भी साउंड किसका आ रहा है? ए का। अब देखिए ए होता है तो भी कैट, वही ए का साउंड आ रहा है, पेन, सैड। और यहाँ पर उसी ए के आने पर साउंड क्या हो गया? कार, जार, पार्क। तो ये हमें प्रैक्टिस से आएगा, हमें प्रैक्टिस करके देखना है। Grammar, doing words, a word that hell that tells what a person, an animal और a thing do does it called a doing और एन एक्शन वर्ड। कोई भी ऐसा वर्ड जो हमें बताए कि कोई पर्सन क्या कर रहा है या एनिमल क्या कर रहा है या कोई चीज क्या कर रही है, वो कहलाता है action word. Example, Reema eats a banana. Reema एक बनाना खा, खाती है, तो रीमा क्या करती है? रीमा का एक्शन क्या है? खाती है। तो ये खाती है क्या है? एक्शन वर्ड है। Here eats is a doing word. तो ईट्स जो है ये डूइंग वर्ड है। Now page number, open the page number 12। अब पेज नंबर 12 की एक्सरसाइज है कि इन बच्चों की पिक्चर्स को देख के यहाँ पर आपको हेल्प बॉक्स दिया हुआ है, ये बताना है कि ये बच्चे क्या कर रहे हैं। फर्स्ट बच्चा देखिए कुछ पी रहा है तो पीने को क्या बोलते हैं? ड्रिंक। ऊपर वर्ड्स में से आपको ड्रिंक वर्ड को पहले निकालना है कि ड्रिंक कहाँ लिखा हुआ है, ये देखना है। ये ड्रिंक, इसको सर्कल में बंद करना है, फिर इस वर्ड को आपको यहाँ लिखना है पिक्चर के यहाँ ड्रिंक। ये बच्चा क्या रहा है? खा रहा है, तो खाने को क्या बोलते हैं? ईट। ऊपर देखना है आपको ईट कहाँ लिखा हुआ है, ई ए टी एट। इसके ऊपर सर्कल बनाना है, फिर इसको इस पिक्चर के पास लिखना है ईट। थर्ड बच्चा रन कर रहा है, दौड़ रहा है, तो दौड़ने को रन कहते हैं। रन को आपको सर्कल में बंद करना है और यहाँ रन लिखना है। फोर्थ गर्ल क्या कर रही है? सिंग, गाना गा रही है, इसके हाथ में माइक है, तो सिंग को सर्कल में बंद करना है और वो सिंग हमें यहाँ लिखना है। फोर्थ बच्चा अपना हैंड वॉश कर रहा है, तो वॉश को आपको सर्कल में बंद करना है और फिर पिक्चर के पास आपको वॉश लिखना है। ओके, ये एक्सरसाइज आपको अपनी बुक में करनी है, नोटबुक में नहीं करनी है।
Exercise B fill in the blanks with the correct words from the box इस बॉक्स में से वर्ड लेके आपको लिखने हैं। आई इन द इवनिंग अब अक्सर शाम को हम क्या करते हैं, सो के उठते हैं, उसके बाद हम क्या करते हैं, खेलते हैं। तो खेलने को कहते हैं प्ले तो प्ले को आपको देखना प्ले कहाँ लिखा हुआ है, इस प्ले को सर्कल में बंद करिए और यहाँ लिखिए play Suhana a beautiful picture अब सुहाना है, पीछे ब्यूटीफुल पिक्चर दे रखा है तो ब्यूटीफुल पिक्चर को क्या करते हैं पेंट्स पेंट्स कर रही है, वो कलर भर रही है तो हमें दिमाग लगाना है पीछे के सेंटेंस को पकड़ के कि इसमें कौन सा वर्ड आना चाहिए, फिर हेल्प बॉक्स में जाना है। अब सुहाना कुक्स तो लिख नहीं सकते आप तो हम क्या देखेंगे पेंट्स लिखा हुआ है, इसलिए इस पेंट्स को यहाँ से निकाल के यहाँ लिखेंगे paints I like to story books story books को क्या किया जाता है, पढ़ा जाता है तो पढ़ने को क्या कहते हैं रेड तो रीड का लिखा हुआ है, ये R E A D read तो I like to read story books mother delicious food mother क्या करती है? डेलिशियस फ़ूड कुक करती है। तो कुक्स को हमको करना है और कुक्स को यहाँ लिखना है। रचित मिल्क डेली मिल्क को क्या किया जाता है? पिया जाता है तो ड्रिंक्स तो ये ड्रिंक्स को सर्कल में बंद करना है और उसे यहाँ लिखना है। इसी के साथ सी वाली एक्सरसाइज आपको नहीं करनी है। अब हमें करना है look at the picture and write one doing words related to it picture one is done for you ये क्या कर रहा है? कुक ये बच्ची क्या कर रही है? रीड सिंगल है इसलिए ये क्या कर रहा है? रन और ये बच्चे क्या कर रहे हैं? प्ले ओके ये सब आपको बुक की एक्सरसाइज करनी है। Now sound animals make animals की साउंड लिखनी है। A dog barks a lion roars a cow cow क्या करती है? मूज अ गॉट गॉट्स की साउंड को क्या कहते हैं? ब्लीट्स कैट कैट की साउंड को क्या कहते हैं? म्यूज अ मंकी मंकी क्या करता है? चैटर्स और एन आउल आउल क्या करते हैं? हूट्स ऐसे आपको ये बुक में मैच करना है। ये वाली एक्सरसाइज आपको नोटबुक में करनी है। एन बी मैंने लिखा यहाँ पर नोटबुक ये वाली एक्सरसाइज भी आपको नोटबुक में करनी है। मैंने एन बी यहाँ पर लिख दिया है। ये आपको नहीं करनी है। ये आपको केवल बुक में ही करनी है। ये वाली एक्सरसाइज भी केवल आपको बुक में ही करनी है। ये नोटबुक में नहीं करनी है। ओके चिल्ड्रन आज हम यहीं तक करेंगे। आगे की एक्सरसाइज हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Good bye children have a nice day.